हेलो बच्चों, नमस्कार। कैसे हैं आप सभी? आशा करता हूं आप सभी लोग अच्छे होंगे। UPSI 9534 पोस्ट, वो भर्ती जो एक तरफ कामयाबी की ओर है तो दूसरा तरफ दोस्तों जो केस है उसमें भी जो प्रक्रिया है वो आगे बढ़ रही है। धीरे धीरे ही सही, लेकिन भर्ती कामयाबी की ओर भी अग्रसर है और कोर्ट में भी विलंबित है, लंबित है। ऐसे में क्या डिसीजन कोर्ट का होगा ये तो ना आपको पता है ना मुझे पता है। अगर कोर्ट को लगेगा कि हाँ वाकई में इसमें नकल हुई है, और वो तो आपको भी पता है नकल तो एक बड़े पैमाने पे हुई है, ठीक ना, बहुत ज-, मतलब बहुत बड़ा स्कैम इस भर्ती में हो सकता है। ये संभावना मैंने भी जताई थी, आप लोगों ने भी मेरी जो पुरानी वीडियोस हैं उस पर कमेंट करके कहा कि सर एक बड़े पैमाने पर जो इसमें धांधली है वो हुई है, तो इसमें कोई भी गुंजाइश नहीं है, बड़े पैमाने पे धांधली तो हुई है। न्यूज़पेपर एक बार फिर से ये कहता है, सरकार एक बार फिर से ये मानती है कि इस भर्ती में नकल हुई है। आप लोगों को पता होगा केस संख्या सैंतीस सैंतीस जिसे एक दूसरी रिट से कनेक्ट किया गया है हाल फिलहाल में ही, और पैंतालीस इक्यासी यानी एस परिहार जी की जो रिट है उसकी सुनवाई 20 फरवरी को होनी है। क्या होगा क्या नहीं होगा, क्या आगे फिर से डेट बढ़ जाएगी, क्योंकि अभी तक वो ही होता चला जा रहा है। सनी देओल की फिल्म का जो डायलॉग है वो कतई भी गलत नहीं है कि तारीख पे तारीख, तारीख पे तारीख मिलती रही जज साहब, लेकिन इंसाफ नहीं मिला। तो अभी भी तारीख पे तारीख, तारीख पे तारीख ही इस केस की लगातार, चाहे सैंतीस सैंतीस हो, चाहे पैंतालीस इक्यासी हो, चाहे सैंतीस पंचानवे हो, ठीक ना, चाहे और भी इस भर्ती से जुड़े हुए केस हो। राघवेंद्र जी के भी द्वारा एक केस डाला गया है, राघव ठाकुर जी के द्वारा, ठीक ना, तो चाहे वो केस हो, तो सरकार इन सभी केसों को बस विलंबित करता जा रही है, लंबित करता जा रही है, यानी सुनवाई इन पर नहीं की जा रही है। अगर किसी केस पे अच्छी तरीके से सुनवाई हो जाती है तो उसका डिसीजन आने का जो चांसेस है वो सबसे ज्यादा बढ़ जाता है। तो ऐसे में देखिए आप लोगों को दिखा रहा हूं मैं फिर से, जो सरकार की तरफ से बताया गया है, आप लोगों को मैंने इससे पिछली वीडियो में बताया था, सरकार परीक्षा कराने के लिए एक नए तरीके का प्रयोग कर रही है। पेपर स्क्रीन पे दिखाया जाएगा ऑनलाइन, लेकिन ओएमआर सीट भरवाई जाएगी ऑफलाइन। ये क्यों नौबत आ रही है ऐसा काम करने की? पेपर अब से पहले ऑनलाइन हुए, टिक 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 माउस से भर दिया, ठीक है, लेकिन अब की बार छात्र के लिए भी थोड़ा मुश्किल रहेगा इस पेपर को करना, क्योंकि पेपर स्क्रीन पे दिखाया जाएगा, ओएमआर सीट यानी गोले नीचे भरवाए जाएंगे, और तब आपका जो ओएमआर सीट है उसकी तीन प्रतिलिपियां, जो कि एक भर्ती बोर्ड के पास में, एक कंपनी के पास में और एक छात्र के पास में रहेगी। तो कतई मतलब जो गड़बड़ है वो इस प्रकार से नहीं हो पाएगी, ऐसा भर्ती बोर्ड के अधिकारियों का मानना है। एक नया प्रयोग ये लोग करने जा रहे हैं। ये नौबत क्यों आई आखिर इस प्रयोग को करने की? तो भर्ती बोर्ड ने कुछ दिन पहले दरोगा की ऑनलाइन भर्ती परीक्षा कराई थी, जो कि जो परीक्षा चली थी 12 नवंबर 2021 से 2 दिसंबर 2021 के बीच। परीक्षा में एक बड़े पैमाने पर धांधली हुई, 170 से ज्यादा कैंडिडेट पकड़े गए। सरकार ने माना लगभग 70 से अधिक कैंडिडेट के ऊपर एफआईआर दर्ज हुई और कई सारे जो कोचिंग संस्थान थे और कई सारे जो सेंटर थे वो भी इसमें जो लिप्त है वो पाए गए। आगरा का कृष्णा इंफोटेक जिसने सबसे ज्यादा इस परीक्षा में धांधली कराई है ना। तो देखिए मैं आप लोगों को बता रहा हूं, तो भर्ती बोर्ड ने कुछ दिन पहले दरोगा भर्ती की ऑनलाइन परीक्षा कराई थी, जिसमें कंप्यूटर को ही हैक कर लिया गया, स्क्रीन शेयरिंग हुई, कंप्यूटर हैक हुआ, ठीक है ना। सॉल्वर इस, अ, मतलब पेपर में सक्रिय रहा, सॉल्वर ने भी कोई कसर नहीं छोड़ी इसमें, एक दूसरे की जगह एक दूसरा बैठ के, है ना। बाद बाकी भर्ती बोर्ड ने और कंपनी ने तो कसर छोड़ी है ही नहीं। भर्ती बोर्ड ने पकड़ा भी है बहुत लोगों को, ऐसी बात नहीं नहीं पकड़ा, लेकिन कंपनी ने कोई भी गुंजाइश इस बात में नहीं छोड़ी है, ठीक ना। फोन तक किए हैं छात्रों के पास में कि भैया इतने लाख इतने लाख दे दो और इसमें नौकरी जो है तुम्हें मिल जाएगी। आगे सॉफ्टवेयर की मदद से एक घंटे में हल होने वाले सवालों के जवाब चंद मिनटों में दे दिए, ठीक ना। चार मिनट में मैथ के चालीस चालीस सवाल, उनतीस उनतीस तीस तीस सवाल दो दो तीन तीन मिनट में हो गए, ठीक है ना। एक ने तोड़ कर दिया, उनतीस सेकंड में ही करीब पंद्रह से बीस सवालों के उत्तर उसने दे दिए। <clears throat> इसमें कई परीक्षा केंद्रों की भूमिका संदिग्ध पाई जाने पर तमाम मुकदमे भी दर्ज कराए गए। इसकी वजह से परीक्षा स्थगित करनी पड़ी। इसकी वजह से परीक्षा स्थगित करनी पड़ी। ये क्या बोल रहा है भाई, परीक्षा कब स्थगित कर दी इसने? यूपीएसआई की परीक्षा स्थगित कहां करनी पड़ी है? दोबारा से सुनिए, ऐसी नौबत क्यों आई? भर्ती बोर्ड ने कुछ दिन पहले दरोगा भर्ती की ऑनलाइन परीक्षा कराई थी, जिसमें कंप्यूटर को ही हैक कर लिया गया। सॉफ्टवेयर की मदद से एक घंटे में हल होने वाले सवालों के जवाब चंद मिनटों में दे दिए। इसमें कई परीक्षा केंद्रों की भूमिका संदिग्ध पाए जाने पर तमाम मुकदमे भी दर्ज कराए गए। इसकी वजह से परीक्षा स्थगित करनी पड़ गई। रद्द नहीं कहा है, स्थगित कहा है, ठीक ना। रद्द कह देता तो मान लेते, स्थगित करनी पड़ी। स्थगित का मतलब समझ जाइए कि डेट जो है उसमें बदलाव करना पड़ा, चेंजिंग करनी पड़ी, ठीक ना। अब ये आप लोग जो देख पा रहे हैं पेपर लीक का खौफ, ऑफलाइन होगी कंप्यूटर ऑपरेटर भर्ती परीक्षा, इसमें ये बात बोली गई है। तो कहने का मतलब जब न्यूज़पेपर ये एक्सेप्ट करता है, भर्ती बोर्ड ये एक्सेप्ट करता है कि हाँ बड़े पैमाने पर नकल हुई है, तो भाई फिर तो जांच बनती है, एसआईटी इन्वेस्टिगेशन बनती है, सीबीआई जांच करा लो या एसआईटी इन्वेस्टिगेशन करा लो, ये तो बनती है भाई इसमें। क्योंकि इसमें जो नौकरी है वो कुछ, देखिए सभी इसमें चोर नहीं है, कुछ बच्चे इसमें मेहनती भी हैं, तो उस मेहनती बच्चे का भी ध्यान रखा जाए भाई, और जो चोर है उनको केवल बाहर खदेड़ दिया जाए, जो मेहनत से लगा है उससे एक्सेप्ट किया जाए, जितनी सीट खाली रह जाती है और बच्चों को बुलाया जाए। ये कहना चाह रहे हैं हम लोग। हम कब कह रहे कह रहे हैं री एग्जाम करा दो जी, री एग्जाम बिल्कुल मत कराओ, आगे बढ़ा दो इस भर्ती को, लेकिन चोरों को बाहर करके भर्ती को दोबारा से देख के भी हाँ बिल्कुल अब क्लियर है मामला, तब आगे बढ़ा दो, ठीक है ना। क्योंकि आपने ही कहा था, भर्ती बोर्ड ने ही कहा था कि कोई नकल नहीं हुई, और आपने एक्सेप्ट कर लिया कि नकल हुई है, है ना। तो ये तो मतलब आप लोग समझ जाइए कैसी वाली बात हो गई।
तो कहने का मतलब यह है, आप लोग चैनल पर पहली बार विजिट करने आए तो चैनल को सब्सक्राइब करें। केस संख्या पैंतालीस इक्यासी जिसकी सुनवाई बीस फरवरी को होनी है, सैंतीस सैंतीस की अभी डेट नहीं हुई है, वो कनेक्ट हो गई है दूसरी डेट के साथ में। तो जब भी डेट लगेगी बिल्कुल बताएंगे क्या आगे होगा। और तेरह मार्च को सुन रहे हैं कि इसकी ट्रेनिंग और ज्वाइनिंग लेटर बच्चों के घर आने शुरू हो गए। देखिए हमारे आसपास में तो कोई बच्चा सेलेक्टेड है नहीं जिसका ज्वाइनिंग लेटर जो है वो आया हो, क्योंकि अगर मेहनत से होती तो बहुत सारे बच्चे सेलेक्ट होते। धांधली से कोई बच्चा सेलेक्ट नहीं है इधर पश्चिमी उत्तर प्रदेश में ग्रेटर नोएडा की तरफ, तो यहाँ पे हमारे आसपास किसी बच्चे का हम पे मतलब जो ज्वाइन लेटर है वो नहीं आया है। तो देखिए अगर किसी के पास में ज्वाइन लेटर आया है तो वो भेजने की कोशिश करें। हमारा व्हाट्सएप नंबर छिहत्तर अड़सठ इकतीस सैंतालीस सैंतालीस, केवल व्हाट्सएप करें उस पर, तो व्हाट्सएप अपना मतलब कर दें, जो आपके ज्वाइन लेटर की एक प्रतिलिपि है, हम भी मतलब देखें उसमें कि कब से जो ट्रेनिंग है वो स्टार्ट होनी है। तेरह मार्च के आसपास की डेट सुन रहे हैं, इस पर हम एक पूरी तरीके से गहन अध्ययन के बाद में एक वीडियो लेके आएंगे कि हाँ तेरह मार्च से है या नहीं है। चलिए आज का इतना ही कि भर्ती बोर्ड और न्यूज़पेपर ये मानता है कि धांधली हुई है और बीस तारीख को सुनवाई इसकी होनी है। जय हिंद, वंदे मातरम।